प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चनल सुरसरता को और दबाएं बेल आइकन को संगेश रिलेटर तमाम वीडियोश पाने के लिए हलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं पॉन सास्त्री और बड़ा ही खोबसुरा सा भजन और बड़ी ही खोबसुरा सी तर्ज एक बार फिर से मैं लेकर के आया हूँ आप सभी के लिए और ट्यूटोरियल इसका बहुत ही आसान होने वाला है इस बार हम देखने वाले हैं अपने थर्ड बलेक यानि तीसरी काली से एफ सार्प ये होने वाला है हमारा इसकेल और स्वर बहुत ही कम लगने वाले हैं एक दो तीन हाँ और भी है चार पांच छे तो छे स्वरों में ये हो जाने वाला है तो सारे गामा पाधा सासे धा तक हम जाने वाले हैं और इतने में ही ये पूरा भजन हो जाने वाला है क्या है हो मेरा स्याम बड़ा रंगीला की मस्ती बरसेगी किर्तन में तो ये है हमारा इस्थाई है ना पहले इस्थाई को हम देख लेते हैं क्या है देखे हो मेरा स्याम बड़ा रंगीला है ना पहले इतना हो मेरा हो मेरा सासा हो मेरा स्याम स्याम में स्याम सारे रे स्याम बड़ा बड़ा मारा गागा बड़ा रंग रंग में रंगीला पुरा देखें रंगीला यानी रेसा रेसा सा रंगीला फिर से एक बार देखें आराम से एक उंगले से हो मेरा सासा स्याम बड़ा गागा रंगी ला रे सासा रंगी ला रे सासा रंगी ला रे सासा उसको भी देख लेते हैं कैसे मेरा स्याम बड़ा रंगी ला की मस्ती की मस्ती की तो की तो सीधी सीधा गाह पर हो गया मस्ती को देख लेते हैं क्या है मस्ती गारे सा है न अब सभिए unit तो बरसे में सारे रिगा बरसे गी में अगारसा ये लग रहा है बरसे गी में गारसा फिक कि मस्ती बरसे गी और फिर इसको फिर रिपेट करेंगे क्या कि मस्ती बरसे गी तो इस बार गी हमारा गापे ही रुख जाएगा क्या की से मोही मस्ती से मोही बरसे से मोही गी गी हमारा गापे रुख गया फिर किरतन में क्या है की मस्ती बरसेगी किरतन में किरतन में फिर से कीरतन, तो कीरतन में रेसा, रेसा, कीरतन में, में सापे, ठिक, तो कीरतन में, है न, तो पहला तो मस्ती बरसेगी का गी था, गी, और दूसरा गी हमारा गापे ही रुग गया, और फिर, कीरतन में, है न, एक बार फिर से इसको देख लेते हैं, क्या, की मस्ती बरसेगी किरतन में है न तो इतना हो गया अब इसके बाद में फिर हम आते हैं अंत्रे पे और इसका जो पूरा भजन है और जो पूरा इसका भजन का अंत्रा है पूरी लिरिक्स इसकी और एक एक कंत्रे के एक एक सब्द के हिंदी लिखित नोटेशन आपको हमारे वेबसाइट www.surcetatechno.com पर मिल जाने वाले हैं लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो वहां से भी आप यहां पहुंच सकते हैं अंत्रा क्या है बहुत ही समझ लिए कि छोटा सा है बिल्कुल तो अंत्रे को देखते हैं बड़ा खुब सुरस्थ सा है हो पहले यह हो तो इतना बजाने के बाद हम आएंगे क्या हो कोई स्याम को रिजा कर देखें क्या हो कोई हो कोई तो क्या गापा पापा हो कोई हो कोई स्याम को सब पापे ही है स्याम को रिजा करे रिजा कर में स्वर लगे रिजा कर यानि धापा मगर देखें देखें हमारा आएगा रेगा गा देखें देखें रेगा गा है ना तो यह हो क्या हो तो इस स्याम को रिजा कर देखें फिर हो क्या है हो तो सिदह सिदह रिजा मा हो रिजा मा हो तो तो पामगरसा ओ और फिर ओ यानि गरसा तो ये जो हमने बोला इसको एक बार फिर से देख लेते हैं क्या है और अब यहां पर हम नेक्ट लाइन बोलेंगे इसी लाइन को फिर हम यहां पर बोलेंगे जो अभी हमने यहां पर बोला था उसको पूरा करेंगे क्या था तो जैसा इस था ही चला था न सेम वैसे ही यह लाइन चल रही है इसको देख लेते हैं एक बार क्या है इसके पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान दबाएं ऐसे तमाम वीडियो पाने के लिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है अच्छा लगता है तो प्लीज कमेंट जरूर कर आता है स्याम को रिजा कर देखे है ना तो अब यहां से फिर जैसा अभी तक हमने प्ली किहा आइसे ही प्ले करेंगे बागी जितने भी अंतरें हैं और जो भी है पूरा ऐसे ही प्ले हो इस्थाई फिर अंतरा और फिर अंतरा ऐसे प्ले होने वाला है और इसका पूरा लिखित नोटेशन आपको हमारे वेबसाइट पे मिल जाने वाला है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक और सेट जरूर कीजिएगा